नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। इस वीडियो में आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि साल 2021 में किन बड़ी हस्तियों ने दुनिया को अलविदा कहा है। साल 2021 अच्छी घटनाओं के साथ-साथ कई बुरी खबरें भी लेकर आया है। इस साल कई बड़ी हस्तियों ने दुनिया को अलविदा कहा है। कुछ लोगों के आकस्मिक निधन ने लोगों को हैरान कर दिया। आइए एक नज़र डालते हैं उन लोगों पर जिन्होंने इस साल दुनिया को अलविदा कहा है। सबसे पहले आपको बताते हैं सीडीएस जनरल बिपिन रावत की मौत के बारे में। जनरल बिपिन रावत भारत के पहले चीफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस थे। आर्मी चीफ रह चुके जनरल बिपिन रावत भारतीय सेना के चार सितारा जनरल थे। सीडीएस पद पर रहने के दौरान जब वह अपने एक यात्रा पर जा रहे थे तभी रास्ते में आठ दिसंबर को कुन्नूर के पास हेलीकॉप्टर हादसे में वह शहीद हो गए। इस हादसे में भारत के पहले प्रमुख रक्षा अध्यक्ष सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका रावत, लेफ्टिनेंट कर्नल हरजिंदर सिंह और सशस्त्र बल के दस अन्य कर्मी की मृत्यु हो गई थी। सीडीएस के रूप में कार्यभार संभालने से पहले उन्होंने चीफ ऑफ स्टाफ के सत्तानबे अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। समिति के साथ साथ भारतीय सेना के छब्बीसवें सेना अध्यक्ष वह रहे थे। इसके अलावा सिद्धार्थ शुक्ला ने भी इस दुनिया को अलविदा कहा। सिद्धार्थ शुक्ला बॉलीवुड के एक जानी मानी हस्ती थे। बिग बॉस तेरह के खिताब जीतने वाले सिद्धार्थ शुक्ला भारतीय अभिनेता, होस्ट और मॉडल थे। उन्होंने कई टीवी शो और फिल्मों में काम किया था। सिद्धार्थ शुक्ला को लेकर दो सितंबर को खबरें आई कि दिल का दौरा पड़ने से उनका निधन हो गया। सिद्धार्थ शुक्ला को बालिका वधू, ब्रोकन बट ब्यूटीफुल थ्री और दिल से दिल तक में उनकी भूमिका के लिए जाना जाता था। वह रियलिटी शो बिग बॉस तेरह और फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी के साथ के विजेता के रूप में भी वह उभरे थे। उन्होंने Savdhaan India, India's got talent की मेजबानी भी की थी। उन्होंने दिसंबर दो हज़ार पाँच में एशिया, लैटिन अमेरिका और यूरोप के चालीस अन्य प्रतिभागियों को हराकर विश्व के सर्वश्रेष्ठ मॉडल का खिताब भी उन्होंने जीता था। ये खिताब जीतने के बाद उन्होंने दो हज़ार आठ में शो बाबुल का आंगन छूटे ना में मुख्य भूमिका के साथ अभिनय की शुरुआत की थी। दो हज़ार चौदह में शुक्ला ने हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया में सहायक भूमिका निभाकर बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की थी। इसके अलावा पुनीत राजकुमार ने भी इस दुनिया को अलविदा कहा है। पुनीत राजकुमार कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने अभिनेता रहे हैं। उन्हें सिनेमा में अप्पू के नाम से जाना जाता है। पुनीत राजकुमार उनतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को दिल का दौरा पड़ने से उनका निधन हो गया था। वह एक भारतीय अभिनेता, गायक, टेलीविजन एंकर और फिल्म निर्माता थे।
जिन्होंने मुख्य रूप से कन्नड़ सिनेमा में काम किया था। वह उनतीस फिल्मों में मुख्य भूमिका निभा चुके थे। इसके अलावा एक बच्चे के रूप में वे कई फिल्मों में दिखाई दे चुके थे। इसके अलावा सुरेखा सीकरी ने भी इस दुनिया को इसी साल अलविदा कह दिया। सुरेखा सीकरी एक भारतीय थिएटर, फिल्म और टेलीविज़न अभिनेत्री थीं। सीकरी को तीन राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और फिल्मफेयर पुरस्कार मिल चुके हैं। 16 जुलाई 2021 को उनका निधन हो गया था। वह हिंदी थिएटर की एक अनुभवी अभिनेत्री थी। उन्होंने 1977 की राजनीतिक ड्रामा फिल्म किस्सा कुर्सी का में अपनी शुरुआत की और कई हिंदी और मलयालम फिल्मों के साथ साथ भारतीय सोप ओपेरा में सहायक भूमिकाएं उन्होंने निभाई है। दिग्गज कलाकार दिलीप कुमार ने भी इस साल दुनिया को अलविदा कहा। बॉलीवुड के दिग्गज कलाकार दिलीप कुमार का निधन 7 जुलाई 2021 को हो गया। मोहम्मद यूसुफ खान, जिन्हें उनके मंचीय नाम दिलीप कुमार के नाम से जाना जाता है, वह एक भारतीय अभिनेता और फिल्म निर्माता थे जिन्होंने हिंदी सिनेमा में काम किया था। गंभीर भूमिकाओं के चरित्रण के लिए उन्हें ट्रेजेडी किंग के रूप में भी जाना जाता है। दिलीप कुमार को राजकीय सम्मान के साथ आखिरी विदाई दी गई थी। इसके अलावा Raj Kaushal ने भी दुनिया को अलविदा कहा। एक्ट्रेस मंदिरा बेदी के पति Raj Kaushal का 50 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। उनका निधन 30 जून 2021 को हुआ था। Raj Kaushal एक भारतीय निदेशक निर्माता थे जो 1990 और 2000 के दशक के मध्य में सक्रिय रहे थे। इसके अलावा यशपाल शर्मा ने भी इस दुनिया को अलविदा कहा है। विस्फोटक पूर्व बल्लेबाज यशपाल शर्मा का निधन 13 जुलाई 2021 को दिल का दौरा पड़ने से हो गया था। एक भारतीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर थे वह। यशपाल शर्मा विस्फोटक मध्य क्रम के बल्लेबाज थे। 1970 और 80 के दशक के दौरान वह खेलते थे। वह उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट विश्व कप जीतने वाली भारतीय टीम का सदस्य भी रहे थे। उन्होंने 1978 और 1985 के बीच सैंतीस टेस्ट और बयालीस एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ओडीआई मैचों का प्रतिनिधित्व किया था। उनके भतीजे चेतन शर्मा भी एक क्रिकेटर थे। वह भारतीय क्रिकेटर सुनील गावस्कर ने उन्हें प्यार से ISIS man for the India कहते थे। इसके अलावा Milkha Singh ने भी इस दुनिया को अलविदा कहा है। द फ्लाइंग सिख के नाम से पहचाने जाने वाले Milkha Singh का 18 जून 2021 को निधन हो गया। एक भारतीय ट्रैक और फील्ड स्प्रिंटर और के नाम से उन्हें जाना जाता था, जिन्हें भारतीय सेना सेवा के दौरान खेल से परिचित कराया गया था। वे एशिया खेलों के साथ साथ राष्ट्रमंडल खेलों में 400 मीटर में स्वर्ण जीतने वाले एकमात्र एथलीट थे। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन और बासठ के एशियाई खेलों का भी प्रतिनिधित्व किया था, जिसमें उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था।
इसके अलावा रावण की भूमिका निभाने वाले अरविंद त्रिवेदी ने भी इस दुनिया को अलविदा कहा। अरविंद द्विवेदी गुजरात के एक भारतीय अभिनेता और राजनीतिज्ञ थे। वे अपने भाई उपेंद्र द्विवेदी के साथ गुजराती सिनेमा में 40 से अधिक वर्षों तक विलुप्त रहे। वह टेलीविजन श्रृंखला रामायण में रावण की भूमिका निभाने के बाद घर घर में रावण के नाम से पहचाने जाने लगे थे। 6 अक्टूबर 2021 को उनका निधन हो गया। इसके अलावा टीवी एंकर रोहित सरदाना का भी इस साल निधन हो गया। रोहित सरदाना एक भारतीय एंकर, पत्रकार, संपादक और भारतीय मीडिया की मशहूर हस्ती थे। उन्होंने जी न्यूज़ के एक वाद विवाद कार्यक्रम ताल ठोक के के साथ उसकी मेजबानी की थी, जो जी न्यूज़ पर भारत में समकालीन मुद्दों पर चर्चा करता था। उन्होंने 2017 में आज तक में शामिल होने के लिए जी न्यूज़ को छोड़ दिया था। उन्होंने आज तक में प्राइम टाइम शो दंगल की एंकरिंग की। 30 अप्रैल 2021 को कोरोना वायरस की चपेट में आने के कारण उनका निधन हो गया। तो आज हमने आपको बताया कि किन हस्तियों ने 2021 में दुनिया को अलविदा कहा है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।